Hello my dear students, I hope you are very well at home. Today let's start your sixth poem Amanda. This poem is written by Robin Klein. Six poem आपके अमेंडा रहेगी जो रॉबिन क्लीन के द्वारा लिखी गई है। Amanda is a little girl. Amanda एक छोटी लड़की है। इस पोइम के अंदर रॉबिन क्लीन ने जैसा बताया है कि अमेंडा को उसके पेरेंट्स के द्वारा बार बार टोका जाता है। किस बात के लिए टोका जाता है? कभी उसे सीधा बैठने के लिए, कभी उसे अपना कमरा साफ़ करने के लिए, कभी उसके जूते साफ़ करने के लिए, कभी उसे इतना नाराज़ ना रहने के लिए क्योंकि वो बहुत मूडी है। तो उसे बार बार पेरेंट्स के द्वारा टोका जाता है, लेकिन अमेंडा को इन बातों का कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो अपने सपनों में खोई रहती है, वो एक फ्रीडम लाइफ चाहती है। तो पोइम स्टार्ट करने से पहले हम इसके वर्ड मीनिंग्स लर्न करेंगे और इनको अपनी नोटबुक में नोट डाउन करेंगे। तो let's start. First is slouching. Slouching होता है sitting in a lazy way. Sitting in a lazy way यानी आलस्य में बैठना को कहते हैं स्लाउचिंग। लैंग्विड, लैंग्विड होता है मूविंग स्लोली, धीरे धीरे चलना। लैंग्विड क्या होता है? मूविंग स्लोली, धीरे धीरे चलना। एमल्ड, एमल्ड होता है precious stone of green colour. एक ग्रीन कलर का बहुत ही महँगा स्टोन होता है जिसको मणि कहते हैं। एमल्ड ग्रीन कलर की होती है। देखिए वर्ड मीनिंग्स आप साथ साथ ज़रूर लर्न करें ताकि आपको पोइम अच्छे से समझ आए। और वन मार्क्स का तो आपका एक सिनोनिम्स पूछा जाता है। अगर आप वर्ड मीनिंग्स अच्छे से करेंगे तो आप सिनोनिम्स का आंसर भी दे पाएंगे। मरमेड, मरमेड होती है वाटर फेरी यानी जलपरी। मरमेड वाटर फेरी जलपरी। ड्रिफ्टिंग, ड्रिफ्टिंग होता है moving slowly with the current. Current में धारा, धारा के साथ धीरे धीरे तैरती हुई, जहाँ पानी बह रहा होता है उस, उसके साथ साथ ही तैरना, उसको बोला जाता है ड्रिफ्टिंग। टीडी, टीडी होता है to make neat and clean, साफ सुथरा बनाना को हम कहते हैं टीडी। इसका अपोजिट हो जाएगा अनटीडी। हस्ड, हस्ड होता है साइलेंट, खामोश।
ट्रैंक्विल, ट्रैंक्विल होता है काम या पीसफुल यानी शांत। ट्रैंक्विल, काम, पीसफुल, हिंदी में कहेंगे शांत। सकिंग, सकिंग होता है अपसेट, उदास होना या रूठे होना को हम कहते हैं सकिंग। नैग, नैग होता है रिबक ऑल द टाइम, निरंतर डांटना या टोकना। नैग क्या होता है? रिबक ऑल द टाइम, निरंतर डांटना या टोकना। आइए एक बार फिर रिवाइज कर लेते हैं। Slouching, sitting in a lazy way, आलस्य में बैठना। लैंग्विड, मूविंग स्लोली, धीरे धीरे चलना। Emerald, precious stone of green colour यानी मणि। मरमेड, वाटर फेरी, जलपरी। Drifting, moving slowly with the current, धारा के साथ साथ धीरे धीरे तैरती हुई। Tidy, to make neat and clean, यानी साफ सुथरा बनाना। हस्ड, साइलेंट, खामोश। ट्रैंक्विल, कॉम, पीसफुल, शांत। सकिंग, अपसेट, उदास, रूठे होना। Nag, rebuke all the time, rebuke all the time, rebuke डांटना, निरंतर डांटना या उसे टोकना को हम कहते हैं नैग। तो ये वर्ड मीनिंग्स हैं। यहाँ से आप इसका कंप्लीट का एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए और उसे अपने नोटबुक में राइट करके अच्छे से इनको लर्न करिए। Thank you very much.